ना आप लोगों ने काफ़ी बार हिस्ट्री बुक्स में, स्कूल में पढ़ा होगा कि babur सबसे पहले भारत में आया, mughal साम्राज्य की नींव babur ने रखी, उज़्बेकिस्तान से babur आया, उसके बाद babur का बेटा हुमायूं, उसने राज किया, हुमायूं के बाद हुमायूं का बेटा akbar, उसने भी राज किया। मगर इस चेन के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लिंक काफ़ी बार हम लोग भूल जाते हैं, सम्राट हेमू का, the last Hindu emperor of India. अगर battle of panipat का रिजल्ट थोड़ा सा भी डिफरेंट होता तो भारत का इतिहास कंप्लीटली बदल सकता था। नाउ इस वीडियो में हम बात करेंगे सम्राट हेमू के बारे में, किस तरीके से बहुत ही नॉर्मल फैमिली से ये बन गए एक बार को एम्परर ऑफ india, और ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा मिसफॉर्चून था कि अचानक से ये battle of panipat जीतते जीतते हार गए। अगर ये सेकंड battle of panipat जीत जाते तो akbar का राज कभी india में शुरू ना होता, india की हिस्ट्री और तरीके से लिखी जाती। तो सबसे पहले तो बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको समझाऊंगा कि यहाँ पर पूरा सिनेरियो क्या था। उसके बाद इन डेप्थ हम बात करेंगे सम्राट हेमू के बारे में, इनकी लेजेंड के बारे में, और फिर प्रॉपर विश्लेषण करेंगे कि सेकंड battle of panipat में हुआ क्या था, कैसे एक तीर, एक रैंडम एरो जो किसी एक गुमनाम सैनिक ने चला दिया, उसकी वजह से हिंदुस्तान का इतिहास बदल गया। ना अगर हम देखें बहुत ही बेसिक टाइमलाइन को, तो 1494 तक babur उज़्बेकिस्तान का जो फरगना रीजन है इसको कैप्चर कर चुका था। babur की जो पूरी कहानी थी उस पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुका हूँ, battle of panipat, the first battle of panipat. आप सर्च करोगे Babur's इन्वेजन ऑफ india, आपको वीडियो मिल जाएगी ऑन world affairs. तो 1494 तक babur ने उज़्बेकिस्तान, जो मॉडर्न डे उज़्बेकिस्तान है, ये पूरा कब्जा लिया था। उसके बाद इसने साउथ में आना स्टार्ट कर दिया और फिर हुमायूं का जन्म होता है 1504 में। हुमायूं बेटा था babur का। उसके बाद देखा जाता है कि babur और ज़्यादा इन्वेजन स्टार्ट कर देता है पाकिस्तान से india ऑल टुगेदर, यहाँ पर दिल्ली तक भी आ जाता है ये। और फिर पहली battle of panipat जीत कर ये mughal साम्राज्य की नींव यहाँ पे रख देता है। मगर babur बहुत ही लंबे समय तक जी नहीं पाता। india को इन्वेड करने के विद इन 4 इयर्स, 4 साल के अंदर अंदर ये मर जाता है। और उसके बाद babur के बनाए हुए एम्पायर को संभालता है उसका बेटा हुमायूं। हम यहाँ पर हैं 1530 में। उसके बाद आप अगर देखो तो 1540 में Sher Shah Suri खड़ा होता है बिहार से। वैसे तो आप अगर देखो जो सुर डायनेस्टी थी ये अफगानी थी, मगर ये india में धीरे धीरे आए और इन्होंने अपना जो स्ट्रॉन्ग होल्ड है, जो मेन आप कह सकते हैं इनकी जो पकड़ है, ये बना दी थी india की ईस्टर्न साइड में। तो दिल्ली में राज कर रहा है हुमायूं, अपने फादर का बनाया हुआ एम्पायर एंजॉय कर रहा है।
Sher Shah Suri ने यहाँ पर देखा कि ये कमज़ोर है, मैं इसको हरा सकता हूँ, और Sher Shah Suri ने अटैक कर दिया हुमायूं के एम्पायर पे। यहाँ पे आप देख पाओगे एक जंग हुई, हुमायूं संभाल नहीं पाया Sher Shah Suri की फौज को, हुमायूं भागा पहले पाकिस्तान की तरफ, Sher Shah Suri ने और खदेड़ा, फिर आगे जाकर ये अफगानिस्तान तक पहुंच गया। हुमायूं अपना सारा एम्पायर Sher Shah Suri को हार चुका था। नाउ फिर हम आते हैं 1542 में। 1542 में जन्म होता है हुमायूं के बेटे akbar का। तो यहाँ पे आप देखेंगे 1542 में akbar का जन्म यहाँ पे हो जाता है। नाउ हुमायूं को यहाँ पर 1542 तक लग रहा था कि Sher Shah Suri बहुत ही लंबे समय तक राज करेगा हिंदुस्तान पे, मगर किस्मत होती है, काफ़ी बार रैंडम इंसिडेंट्स होते हैं, इतिहास बदल जाता है। Sher Shah Suri एक किले को अटैक करने की कोशिश कर रहा था, राजपूतों से लड़ रहा था। अचानक से कहा जाता है, अगर इसके बहुत सारे वर्जन्स आपको मिलेंगे कि एक तोप का गोला चला इसी की साइड से या फिर सामने से चला। बेसिकली एक किले को फतेह करते करते Sher Shah Suri मर जाता है। हुमायूं को कुछ नहीं करना पड़ता, Sher Shah Suri india में मर गया। और उसके बाद जो सुर डायनेस्टी है वो संभल नहीं पाई। Sher Shah Suri के बाद कोई कैपेबल लीडर यहाँ पे आ नहीं पाया। बहुत सारी इन फाइटिंग हुई सुर डायनेस्टी में और एक पावर वैक्यूम खड़ा हो गया। और हुमायूं ने यहाँ पर देखा ये अच्छा मौका है। हुमायूं ने आराम आराम से अपनी फोर्सेस गैदर करी और छोटे से akbar के साथ फिर से अटैक किया india को और दिल्ली पर mughal सल्तनत फिर से स्थापित हो गई। सुर डायनेस्टी काफ़ी हद तक सीमित हो गई थी वापस ईस्टर्न india की तरफ। मगर फिर उसके बाद हुमायूं की भी डेथ हो जाती है, akbar को जिम्मेदारी मिल जाती है पूरे mughal साम्राज्य की। akbar की इस वक्त एज रफली आप कह सकते हैं 12 से लेकर 13 साल की है। akbar को पूरा mughal एम्पायर संभालना है, मगर तभी सम्राट हेमू खड़े उठते हैं। हेमू बेसिकली आप कह सकते हैं प्राइम मिनिस्टर थे सुर डायनेस्टी में। जो सुर एम्पायर था वहां पे मॉडर्न डे जो प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट होती है वो इनकी पोस्ट थी। और सिंस Sher Shah Suri थे नहीं, उनके जो बाकी बच्चे थे आपस में लड़ रहे थे, तो सुर एम्पायर को संभाल लिया यहाँ पर हेमू ने। और हेमू ने यहाँ पर अटैक कर दिया दिल्ली की तरफ। और फिर यहाँ पर जंग होती है battle of panipat the second, जहां पर akbar और हेमू लड़ते हैं हिंदुस्तान के लिए। जो भी इस जंग को जीतेगा वो दिल्ली से पूरे नॉर्दर्न india को, एटलीस्ट पूरे नॉर्दर्न india पर कब्जा अपना बनाकर रखेगा। ना मुझे सबसे अजीब ये लगता है कि जब भी मैंने स्टूडेंट्स के साथ इन द पास्ट बात करी है सम्राट हेमू के बारे में, 90% लोगों को लगता है कि हाँ छोटा सा किंगडम था उनका, छोटे राजा थे, उन्होंने अटैक करने की कोशिश करी, जबकि रियलिटी ये है कि सम्राट हेमू एक बहुत ही मामूली फैमिली से बिलोंग करते थे। कहीं से भी ये कोई रॉयल्टी को बिलोंग करते नहीं थे। इन्होंने धीरे धीरे मेहनत से और ऊंचे पद हासिल किए। और इवेंचुअली मैं जानता हूँ सम्राट हेमू के माइंड में भी क्वेश्चन आता होगा, जो आपके माइंड में भी आता है, कितनी सदियों तक फॉरेनर्स आई जा रहे हैं, कोई उज़्बेकिस्तान से, कोई अफगानिस्तान से, बाहर के लोग। कोई हमारे देश की मिट्टी का कोई आदमी नहीं हो सकता कि जो राज करे हिंदुस्तान को, चाहे उसका रिलीजन कुछ भी हो, चाहे बुद्धिस्ट हो, मुस्लिम हो, हिंदू हो, मगर कोई हमारी मिट्टी का आदमी हो। ये सम्राट हेमू के माइंड में काफ़ी बार एक क्वेश्चन उठता होगा। तो खैर अगर हम देखें 1501 में सम्राट हेमू का जन्म होता है अलवर राजस्थान में, मगर इनका जो बचपन है वो राजस्थान में नहीं बीता। जब ये बहुत छोटे थे एज में, इनकी फैमिली इनको ले आई रेवाड़ी में। रेवाड़ी हरियाणा में आपको मिलेगा और रेवाड़ी की आप अगर लोकेशन देखेंगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट के बीच में आता था ये। यहाँ पर आप देख पाओगे ये है रेवाड़ी, और रेवाड़ी में सेंस इतना ट्रेड होता था, काफ़ी बार Iran, Afghanistan, even Central Asia से जो भी ट्रेड होता था उसमें काफ़ी बार जो व्यापारी थे यहाँ पर रुकते थे। तो सम्राट हेमू को बचपन से ही काफ़ी कुछ सीखने को मिला। अगेन मैं यहाँ पे सम्राट कह रहा हूँ उनको आउट ऑफ रिस्पेक्ट, मगर उस वक्त वो सिर्फ हेमू थे, वो बहुत छोटे थे, उनका माइंड काफ़ी क्यूरियस था। और आप जान के हैरान होंगे, इन्होंने कैनन फाउंड्री के बारे में रेवाड़ी में बहुत कुछ सीखा और इवेंचुअली भारत में तोपें हम कैसे बना सकते हैं, कैसे ब्रास कॉपर शीट्स का हम इस्तेमाल कर सकते हैं आर्मर बनाने के लिए, पोर्टुगीज टेक्नोलॉजी क्या है तोपों को बनाने की, ये इन्होंने यहाँ पर स्टडी किया। हालांकि आप कह सकते हैं babur ने इंट्रोड्यूस किया था तोपों को, पहली बार यूज़ किया था तोपों को एक प्रॉपर वॉर में इन india, मगर एक्चुअली सम्राट हेमू ने एक प्रॉपर तरीके से एक इंडस्ट्रियलाइज जोन क्रिएट कर दिया, आप कह लीजिए डिफेंस फैक्ट्रीज बना दी यहाँ पर, जिनसे ये कैनन्स बन सकती थी। उसके अलावा ये काफ़ी एक्सपर्ट बन गए थे घोड़ों की स्पीसीज़ में। अरेबियन घोड़ों के बारे में इन्होंने काफ़ी कुछ सीखा कि इंडियन ब्रीड कैसी है, जो बाहर के घोड़े हैं, अफगानी घोड़े, अरेबियन घोड़े, इनमें क्या डिफरेंस है। और यहाँ पे इनकी इंटेलिजेंस और ज़्यादा डेवलप हुई। और ऑब्वियसली आप लोग समझ सकते हैं टाइमलाइन के हिसाब से कि सम्राट हेमू ने अपना बचपन एक ऐसे टाइम में बिताया जब दिल्ली में जिस एरिया में वो रहते थे वहाँ पर mughal साम्राज्य की सल्तनत थी, babur यहाँ पर राज कर रहा था, मगर सम्राट हेमू ने मुगलों के लिए कभी काम किया नहीं। इनका एक्चुअली कहीं से कांटेक्ट हो गया सुर डायनेस्टी के लोगों से, जो सुर एम्पायर था ईस्ट में, वहाँ के लोगों से इनका कांटेक्ट हो गया। और धीरे धीरे इनके टैलेंट की वजह से, इनकी इंटेलिजेंस की वजह से, इवन दो ये हिंदू थे, धीरे धीरे इनका प्रमोशन होता गया और इन्होंने एक के बाद एक जो रैंक्स हैं ये हासिल कर ली। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं मॉडर्न डे पर्सपेक्टिव से इन्होंने उस वक्त आईएएस का एग्जाम टॉप कर लिया और उसके बाद एक के बाद एक प्रमोशन इनको मिलता गया। जब Sher Shah Suri की मौत हो जाती है एक्सीडेंटली एक किले को फतेह करने के प्रोसेस में, तो जब इनके बेटे इस्लाम शाह संभालते हैं पूरा सुर एम्पायर, उस वक्त हेमू को बना देते हैं superintendent of the market in Delhi और काफ़ी सारे सोल्जर्स हेमू के अंडर आ जाते हैं। और जैसे जैसे सुर एम्पायर में जो इनफाइटिंग है, आपस में लड़ाई बढ़ती जाती है, वैसे वैसे हेमू का जो स्टैचर है सुर एम्पायर में ये और बढ़ता जाता है, क्योंकि हेमू को लोग देखते हैं एक स्टेबल इंटेलिजेंट इंसान जो पावर हंग्री नहीं है बाकी लोगों की तरह, वो जेन्युइनली एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ कमिटेड है और चाहता है कि लोगों का भला हो। तो धीरे धीरे हेमू का राइज होता रहता है।
हेमू कई जंगें लड़ता है सुर एम्पायर के लिए, इस्लाम शाह के लिए। बताया जाता है कि लगातार हेमू ने 22 जंगों में जीत हासिल करी और सुर एम्पायर को काफ़ी हद तक फैला दिया था। और यहाँ पर आप देख पाओगे ये है सुर डायनेस्टी 1540 से लेकर 1556 तक। इस टाइम ऑफ कोर्स जैसे आप लोग जानते हैं हुमायूं अफगानिस्तान में बैठा है, वेट कर रहा है यहाँ पर अटैक करने की। नाउ यहाँ पर आप पूछ सकते हैं एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन टाइमलाइन को समझने के लिए। सो, अभी के लिए हम हैं 1555 में, ऑलराइट। अब 1555 में जो सुर एम्पायर है, जो काफ़ी हद तक यहाँ पे बचा हुआ है सुर एम्पायर, यहाँ पर हेमू प्राइमरली इस एम्पायर को लीड कर रहे हैं, क्योंकि उनके अलावा यहाँ पर कोई भी यहाँ जो शहजादे थे या तो अयाशियों में बिजी थे, उनमें टैलेंट था नहीं, करिश्मा था नहीं। हेमू आप लिटरली कह सकते हैं सुर एम्पायर को लीड कर रहे थे। और हेमू ने एक्चुअली फिर ये डिसाइड किया कि ये सीधा दिल्ली में जाकर हुमायूं से लड़ेंगे। हेमू की एक्चुअली आप अगर देखें लड़ाई होने वाली थी हुमायूं से, akbar सिर्फ 12-13 साल का था, मगर फिर अचानक से 1556 में हुमायूं मर जाता है। अब यहाँ पे आप कहेंगे हुमायूं कैसे मरा? वेल, इससे रिलेटेड भी बहुत सारी स्टोरीज हैं। हुमायूं किसी जंग में नहीं मरा, हुमायूं अपनी लाइब्रेरी में था, कहा जाता है अचानक से उसको अजान की आवाज़ आई और उसकी आदत थी जैसे ही अजान की आवाज़ आती है तो वो नील करता है रिस्पेक्ट में। तो लेजेंड ये कहती है कि उसने ऐसे कपड़े पहन रखे थे कि वो फिसल गया और फिसल के उसकी मौत हो जाती है। कुछ सीढ़ियों में वो गिर जाता है, उसके बाद उसकी मौत हो जाती है। बेसिकली हुमायूं की मौत जंग में नहीं हुई थी, अपने किले में ही या तो लाइब्रेरी में या फिर कुछ और कर रहा होगा, उस टाइम हुमायूं की मौत हो जाती है। और उसके बाद akbar को एक्चुअली इतना टाइम मिलता नहीं है पूरे साम्राज्य को संभालने के लिए। akbar रेडी नहीं है यहाँ पर। akbar को लिटरली उस वक्त bairam khan संभाल रहा है। bairam khan आपके लीजिए जनरल था उस वक्त mughal एम्पायर का। और हेमू यहाँ पर एक तरफ से लगातार आगे बढ़ रहे हैं और हेमू एक टाइम पर akbar के सामने खड़े हो जाते हैं। इस बीच में वैसे आपको यही बता दूं कि कुछ समय के लिए हेमू ने दिल्ली में भी राज किया था, आगरा के जो फोर्ट्स थे वहां पर भी हेमू का राज था और हेमू ने खुद को घोषित कर दिया था Samrat Hemu Vikramaditya, the emperor of India. Now जो battle of panipat है, panipat ऑफ कोर्स आपको पता होगा हरियाणा में आपको मिलेगा। battle of panipat जो होती है akbar और Samrat Hemu के बीच में, उससे पहले दिल्ली के पास एक, एक और बैटल हुई थी, बैटल ऑफ तुगलकाबाद। वहां पर भी जो mughal फोर्सेस थी उनको बुरी तरीके से हरा दिया था हेमू ने। और आप कह लीजिए मोमेंटम काफ़ी हद तक हेमू के साथ था। मगर इस बीच, इस बीच एक बहुत ही इंपॉर्टेंट घटना होती है जिसका इंपैक्ट आपको battle of panipat में भी दिखेगा। bairam khan ने, देखिए इस वक्त akbar सिर्फ 12-13 साल का है, उसको तो ऑब्वियसली इतना आइडिया था नहीं कि क्या करना है, क्या सही यहाँ पर ऑप्शन है। बेसिकली bairam khan ही यहाँ पर संभाल रहा था पूरी वॉर। तो bairam khan ने क्या किया था कि Samrat Hemu के लिए जो तोपे यहाँ पर आपके लिए हरियाणा का जो साउथ का रीजन है यहाँ से आ रही थी दिल्ली की तरफ, वो जो तोपे थी ये bairam khan ने कब्जा ली। तो आप कह लीजिए जो तोपे Samrat Hemu इस्तेमाल करने वाले थे सेकंड battle of panipat में, ये मुगलों के हाथ लग चुकी थी। akbar की सेना अब तोपे इस्तेमाल करने वाली थी अगेंस्ट Samrat Hemu, और Samrat Hemu के पास अपनी तोपें थी नहीं।
ये एक बहुत ही बड़ा टर्निंग पॉइंट था इस पूरी बैटल में। तो अब हेमू के सामने खड़ा था bairam khan और 12-13 साल का akbar, मगर Akbar to be honest battle field में था भी नहीं। Second battle of panipat में akbar को काफ़ी किलोमीटर दूर कुछ हज़ारों सोल्जर्स के साथ रखा गया था। bairam khan को खुद उम्मीद थी नहीं कि हेमू को ये लोग हरा पाएंगे। इनको लग रहा था कि मोस्ट प्रॉब्ली हेमू ये बैटल जीत जाएगा और उस केस में सीधा akbar को उठाकर वापस जिस तरीके से हुमायूं को ले गए थे अफगानिस्तान में, वैसे ही akbar को भी अफगानिस्तान में ले जाने का इनका प्रबंध था। तो जंग शुरू होने वाली है और मैं इमेजिन कर सकता हूँ Samrat Hemu काफ़ी अनफॉर्चुनेट फील कर रहे होंगे, क्योंकि जिन तोपों के बारे में उन्होंने बचपन में स्टडी किया, इसको बनाने का जो प्रोसेस है ये भी उन्होंने स्टडी किया, यही तोपें इनके सामने खड़ी हुई थी और ये तोपें एक्चुअली Samrat Hemu को बिलोंग करती थी। He should have been the one to use these cannons, मगर ये तोपें इनके अगेंस्ट थी और Samrat Hemu को पता था कि वॉर की स्टार्टिंग में लॉसेस झेलने होंगे, जो इनके बहुत सारे वॉर एलिफेंट है, जो हाथी हैं, ये खोने पड़ेंगे, क्योंकि bairam khan बहुत ही बड़े स्केल पर इन तोपों का इस्तेमाल करने वाला था। और हुआ भी यहाँ पर यही, जंग शुरू हुई और bairam khan ने ऑर्डर दिए कि जो तोपें हैं ये चलानी स्टार्ट कर दो, और कई जो वॉर एलिफेंट है हेमू की सेना के इन तोपों की वजह से ज़ख्मी हो गए और इनिशियली काफ़ी लॉस झेलना पड़ा। मगर पृथ्वीराज चौहान के साथ जो हुआ था, हेमू वैसा नहीं होने देने वाला था। उसने एक बार को अपनी फोर्सेस को फोर्सफुली आगे भेजा और जो कैनन्स थी, जो तोपें थी, वो पिक्चर से गायब कर ली। और उसके बाद हेमू को पता था कि अभी भी मेरी आर्मी इतनी काबिल है, इतनी स्ट्रांग है कि bairam khan और akbar दोनों को ये हरा सकते हैं। उसके बाद फुल ऑन वॉर आगे होती है। हेमू की फोर्सेस लगातार bairam khan की फोर्सेस को डैमेज करती रहती हैं। बीच में ये लोग कोशिश करते हैं कुछ टैक्टिक्स अपनाने के, जैसे कि हेमू की फोर्सेस को काफ़ी स्ट्रेच कर दिया था इनके आर्चर्स ने, फिर कोशिश करी जो इन्फेंट्री है उन पर तीर बरसाने की, कुछ डैमेज किया, मगर इवेंचुअली हेमू की जो कैवलरी थी, जो इनके घुड़सवार थे, ये बहुत स्ट्रांग थे और ये आगे बढ़े और bairam khan को लग रहा था कि दिक्कत हो जाएगी, ये वॉर ये लोग नहीं जीत पाएंगे। फिर अचानक से, अचानक से एक तीर उड़ता है, एक रैंडम सोल्जर अचानक से Samrat Hemu की तरफ एक तीर मारता है और ये तीर सीधा कल के आर पार चला जाता है। नाउ यहाँ पे आपको समझना होगा ये प्लान का पार्ट नहीं था। bairam khan ने सपने में भी नहीं सोचा था कि कोई तीरंदाज जो किसी घोड़े पर भी सवार नहीं है वो रैंडमली एक तीर मारेगा और Samrat Hemu उस तीर की वजह से वीर गति को प्राप्त हो जाएंगे। ये किसी ने इमेजिन नहीं किया था। आप यहाँ पे ऐसी ही समझ लीजिए इन मॉडर्न टर्म्स कि कोई गुमनाम सा क्रिकेटिंग नेशन है जिसने ज़्यादा मैच खेले भी नहीं है, नामीबिया मान लो, नामीबिया का कोई बॉलर है जिसने आज से पहले कोई इंटरनेशनल मैच खेला भी नहीं है, वो विराट कोहली को 99 पे आउट कर दे। ऑलमोस्ट ऐसा ही सिनेरियो था, किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा हो जाएगा। मगर एक तीर ने हिंदुस्तान का पूरा जो इतिहास है, पूरा जो भविष्य है, सब कुछ बदल के रख दिया। सम्राट हेमू मर चुके थे, वो अपने हाथी पर थे, मगर आसपास की जो उनकी सेना थी उनको पता लग गया था कि सम्राट हेमू अब हमारे इस बीच में नहीं है। और आप कह लीजिए जब एक एम्परर घायल हो जाता है, चोटिल हो जाता है, इस केस में जब वीरगति को प्राप्त हो जाता है जंग के दौरान, तो बाकी सेना का जो मोराल है वो भी गिर जाता है। और अचानक से कंप्लीटली द टेबल्स टर्न और bairam khan की जो फौजें हैं, जो akbar की फौजें हैं, ये जीत जाती हैं battle, second battle of Panipat miraculously through sheer luck ये मुगलों के हाथ में आ जाती है। जीती हुई जंग हेमू की सेना यहाँ पर हार जाती है। और उसके बाद क्या होता है, हेमू की डेड बॉडी bairam khan akbar के सामने लेके आता है। akbar उस वक्त, जैसे मैंने आपको बताया, बारह तेरह साल का था और akbar को कहा जाता है कि एक मैसेज सेंड करना है सारी दुनिया को, तो हेमू का जो सर है ये आप काटिए, सर सर कलम कर दो इनका। मगर akbar ने मना कर दिया ये करने से। फिर बताया जाता है कि bairam khan ने खुद ही हेमू का सर अलग किया बॉडी से, तलवार से, मगर akbar का हाथ लगा दिया तलवार पे ताकि एक फॉर्मेलिटी पूरी हो जाए। और उसके बाद हेमू का सर जो है ये हिंदुस्तान से बाहर भेजा गया अफगानिस्तान में, बाकी और जो सूर डायनेस्टी के पुराने लोग हैं उनको सर दिखाया गया हेमू का। और बताया जाता है कि हेमू की जो डेड बॉडी है ये दिल्ली में लटकाई गई डिस्प्ले करने के लिए कि जो मुगलों के सामने खड़ा होगा उसके साथ ऐसा ही ये लोग करेंगे। हेमू की बाकी फैमिली के साथ भी बहुत बुरा होता है। इनके फादर को कहा जाता है कि इस्लाम में कन्वर्ट कर ले, उन्होंने मना कर दिया, इन तो इनके फादर को भी मार देते हैं। और देखते ही देखते mughal सल्तनत स्थापित हो जाती है। akbar का राज यहाँ पे प्रॉपरली शुरू हो जाता है सेकंड battle of panipat के बाद। मगर मुझे ये जान के अच्छा लगता है कि एटलीस्ट आज के समय पिछले कुछ सालों में हेमू कौन थे, इनकी हिस्ट्री क्या थी, उसको लेकर कुछ हद तक अवेयरनेस जागी है। अभी रिसेंटली आप अगर देखें तो उत्तर प्रदेश का जो स्टेट एग्जाम है वहाँ पर यह सवाल भी पूछा गया था कि the last son of Indian glory ये किसको कहा गया था। ये यूपीपीएससी का सवाल है, दो हज़ार सोलह का ये क्वेश्चन है। ऑब्वियसली ये वीडियो देख के आप कह सकते हैं कि जो सही आंसर है यहाँ पर ये है हेमू। और हरियाणा गवर्नमेंट की आप अगर वेबसाइट देखो तो वहाँ पर शान से लिखा जाता है कि हेमू ये एक नेशनल फ्रीडम फाइटर थे, और बिल्कुल ये एक फ्रीडम फाइटर थे। आप कह सकते हैं कि पृथ्वीराज चौहान के बाद ये सेकंड हिंदू, आखिरी हिंदू रूलर थे जिन्होंने दिल्ली पे बैठकर राज किया था। हालांकि इनका राज कुछ ही हफ्तों का था, उसके बाद सेकंड battle of panipat हो गई, मगर ये हीरो हैं हमारे देश के। इस देश की मिट्टी में इनका जन्म हुआ था। और हेमू ऑलमोस्ट आप कह सकती हैं एक आंसर है उस क्वेश्चन का जो ऑलमोस्ट हर इंडियन हिस्ट्री पढ़ते वक्त सोचता होगा कि ये बाहर के लोग ही बार बार यहाँ पर राज किए जा रहे हैं, कभी अफगानिस्तान से, उज़्बेकिस्तान से, हमारे यहाँ से कोई खड़ा नहीं हुआ। इवेंचुअली ऑब्वियसली मराठा एम्पायर खड़ा हुआ। मगर मेरा ये मानना है कि हिस्ट्री में सम्राट हेमू का चैप्टर हमको भूलना नहीं चाहिए। एक कॉमन इंसान जो धीरे धीरे राइज करता रहा और एक टाइम पर आकर ऑलमोस्ट Samrat Hemu ने हिंदुस्तान का इतिहास बदल ही दिया था। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेगा ये link, buy any course using the code PD10, और यहाँ पे आप अगर क्लिक करोगे तो आपके सामने खुलेगा ये पेज और आप कोई भी एग्जाम, किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, CDS, IIT, JEE, NEET, किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं थ्रू Unacademy. मगर यहाँ पर जो कोर्सेज के प्राइस लिखे हैं पे करने की आवश्यकता है नहीं। Use the code PD10। For example आपको प्रिपेयर करना है for UPSC, click on UPSC CSE, get subscription और यहाँ पे आप खरीद सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। मगर जो यहाँ पर प्राइसेस लिखे हैं, never pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालो PD10 और प्राइसेस यहाँ पर अपने आप गिर जाएंगे। So use the code and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.